हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Fortin's Barometer को। ऑलरेडी हमने Simple Barometer को डिस्कस कर लिया है, उसमें कुछ कमियां थीं, मतलब उस, उसमें कुछ डीमेरिट्स थीं, उसको ओवरकम करने के लिए, उसे हटाने के लिए हम लोग Fortin's Barometer का सहारा लेंगे। मतलब Simple Barometer के ही कंसेप्ट इस्तेमाल होंगे, लेकिन कुछ इसमें संशोधन करेंगे, कुछ मॉडिफाई करेंगे, इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे जिससे ये और बेहतर हो पाएगा। तो क्या-क्या कमियां थी, क्या-क्या प्रॉब्लम्स थे, क्या-क्या इश्यूज थे, उस पर पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली बात ये समझ आ गई कि जो Fortin's Barometer है, Fortin's Barometer है ना, Fortin's Barometer का इस्तेमाल जो हुआ वाज डिजाइंड। क्यों डिजाइन हुआ ये? इसको डिजाइन किया गया, the reason was to remove demerits, to remove, to remove demerits of simple barometer. एक बात तो ये समझ आ गई कि Simple Barometer में कुछ कमियां थी, कुछ अवगुण थे, कुछ डीमेरिट्स थी, उसको हटाने के लिए, उसे ठीक करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, Fortin's Barometer लाया। और यहाँ पे मैंने Simple Barometer का एक डिज़ाइन यहाँ पे बना के दिखाया है, एक सेटअप यहाँ पे बना के दिखाया है फिगर में। तो क्या-क्या डीमेरिट्स थे, हैं? Demerits of simple barometer. Simple barometer के जो डीमेरिट्स थे वो क्या-क्या थे? सबसे पहले इसमें जो ये पूरा का पूरा सेटअप है, ये it is made of glass, ये ऊपर ग्लास है, यहाँ पे इसके अंदर मरकरी है, ये ओपन है। तो ग्लास होने की वजह से और थोड़ा बड़ा सेटअप होने की वजह से इसमें कोई प्रोटेक्शन की ज़रूरत थी और कोई प्रोटेक्शन नहीं दिया गया था Simple Barometer में। तो सबसे पहला प्रॉब्लम है there is no proper protection, there is no proper protection, है ना, किसके लिए? For a glass apparatus, for the glass apparatus. जो ग्लास से चीज़ें बनी हुई थी उसको प्रोटेक्शन के लिए कुछ चाहिए था, लेकिन वो नहीं दिया गया था। अब चूंकि ये बड़ा था, ग्लास का बना हुआ था और ये ओपन था, तो इसको कैरी करना बहुत मुश्किल था। मतलब पोर्टेबिलिटी, पोर्टेबिलिटी इज डिफिकल्ट, डी आई है, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे जो हमारे पास ये हाइट है, हमेशा हमको अलग से एक स्केल या रूलर लाके हमको ये मेज़र करना होता था, जो काफ़ी परेशानी की बात थी। मतलब यहाँ पे कोई फिक्स्ड स्केल नहीं था, there was no no fix scale, है ना, नो फिक्स्ड स्केल। इसकी वजह से हमको बार बार ठीक से चीज़ें करनी पड़ती थी। With glass tube, glass tube के साथ कोई फिक्स, है ना, ये हमारा ट्यूब है, मरकरी है इसमें भरा हुआ, ऊपर वैक्यूम है। तो ये प्रॉब्लम्स थे। और क्या क्या था, जो मरकरी का आउटर सरफेस था यहाँ पे, ये ये हवा से बाहर के एटमॉस्फेयर से एक्सपोज्ड था, मतलब इसमें चांसेस थे कि इसमें क्या हो जाए, कॉन्टामिनेशन हो जाए, बाहर की चीज़ें मिल जाए। तो और क्या कमियां थी, outer surface of mercury, outer surface of mercury in the tub, ये टब है हमारा और ये ट्यूब है, in the tub is open. तो इसमें चांस था क्या कि चांस ऑफ कॉन्टामिनेशन, समझ पा रहे बच्चों? तो बात ये हुई कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स थे कि इसमें प्रोटेक्शन नहीं था ग्लास के एपरेटस में, और इसको इधर से उधर करना बड़ा मुश्किल था, इसमें कोई फिक्स स्केल नहीं था ट्यूब में, और जो टब है इस टब में जो मरकरी है उसमें ओपन था उसके मरकरी, जिसकी वजह से बाहर से चीज़ें मिलने का ख़तरा था, जिसको बोलते हैं कॉन्टामिनेशन का ख़तरा था। इन चीज़ों को ओवरकम करने के लिए, इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए हम लोगों ने कुछ उपाय करे। इस उपाय में हमने क्या लेके आया, Fortin's Barometer. तो एक बात तो ये समझ आ गई कि हमने Fortin's Barometer क्यों लाया, Simple Barometer में जो कमियां थी उन कमियों को दूर करने के लिए लाया, सिंपल सा, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम लोग किसमें, Fortin's Barometer में। तो Fortin's Barometer में अगर हम नंबरिंग दे के बात करें, धीरे धीरे फिगर को हम आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले इसमें क्या है, हमने एक इन्वर्टेड ट्यूब लेके आया, नैरो ट्यूब है इन्वर्टेड, इसमें भी ग्लास ही है, क्योंकि या ग्लास चाहिए या कोई ऐसा मटेरियल चाहिए जो ट्रांसपेरेंट हो, और जो बहुत सारी चीज़ें हैं क्यों हम इस्तेमाल करते हैं मरकरी, मरकरी में मतलब जो ग्लास है, ग्लास के साथ ही क्यों इसको लेते हैं, इसका भी कुछ रीज़न है। तो ग्लास जैसा कोई मटेरियल हो, ट्रांसपेरेंट हो, है ना। यहाँ पे जो हमारा है ये क्लोज्ड एंड है और इधर से हमारा ओपन एंड। इसको हमने क्या किया, मरकरी पूरी तरह भर लिया। बोलेंगे सर गिर जाएगा, यहाँ पे हम कैसे ना कैसे इसको रखेंगे बंद करके, है ना। पहले इसको उलाट देंगे, उलाट के पहले डाल देंगे किसमें, मतलब इसको सीधा करके हमने इसमें क्या, क्या डाल दिया, मरकरी। उसके बाद इसको इन्वर्ट कर दिया। और ये चूंकि 76 सेंटीमीटर्स होता है हमारा जो ऊपर की तरफ उठता है मरकरी एक atmospheric pressure में, तो थोड़ा सा मैं 76 से ऊपर लिया इसकी हाइट, तो 85 सेंटीमीटर टू 90 सेंटीमीटर इसका हम लोग क्या लेते हैं, हाइट लेते हैं, ठीक है। तो क्या होता है बताइए Fortin's Barometer में, इट कंसिस्ट्स ऑफ, है ना, ये नंबर वन हमने, ठीक है, आप देख ही रहे हैं, consists of a narrow, of a narrow, थोड़ा पतला सा ट्यूब ऑफ लेंथ 85 टू 90 सेंटीमीटर्स। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सारी चीज़ें कवर कर दूँ, तब भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो पढ़ने के वक्त किसमें, Fortin's Barometer में, तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कह सकते हैं ना। Consist of a narrow tube of length 85 to 90 centimetre, बहुत ही सिंपल सी बात है। नेक्स्ट, नेक्स्ट इट इज एक तरफ क्लोज एक तरफ open. It is closed at one end, it is, it कौन, वही narrow tube, it is closed at one end and open at other end, ठीक है। And it is completely filled, पूरी तरह हमने क्या फिल कर दिया, ओपन होने के बावजूद अभी इसको पकड़ के रखें, फिर डुबाने के बाद इसको छोड़ देंगे किसमें, दूसरे टब में। And it is completely filled with mercury. It कौन, ये जो हमारा क्या है, ट्यूब है, कंप्लीटली फिल्ड विथ मरकरी। एक तो बात ये हो गई कि हमने एक नैरो ट्यूब लिया और उस ट्यूब का लेंथ हाइट 85 टू 90 सेंटीमीटर्स लिया, है ना, 85 या 9, 85 से लेकर 90 तक और नहीं, और एक तरफ से क्लोज है एक तरफ से ओपन है, और इसमें पूरी तरह हमने क्या कर दिया, मरकरी फिल कर दिया। दूसरी बात क्या करेंगे, ये तो बात आपको समझ आ गई। अब इसी ट्यूब को हम दोबारा नहीं बना रहे हैं, इतनी बातें हम लिख लिए सबसे पहली बात। उसके बाद इसमें हमने क्या लिया, इधर ग्लास का ही बना हुआ है, इधर कुछ हम इस तरह का ले लिया, ये ग्लास विंडो है, है ना, लेकिन नीचे से हमने ये जो थोड़ा सा दिखाया टेढ़ा मेरा, ये एक्चुअली लेदर बैग है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि हम यहाँ पे लेदर बैग को थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं, जिससे ये जो मरकरी है, मरकरी को ऊपर नीचे किया जा सकता है। किसके ऊपर? ये लेदर बैग है ग्लास विंडो वाला, इसमें भी क्या भरा हुआ है, मरकरी भरा हुआ है। इसमें थोड़ा सा ऐसा उठ जाता है, है ना। फिर उसके बाद ये नीचे आएगा, थोड़ा थोड़ा वैक्यूम हो जाएगा, इसकी चिंता आपको नहीं करनी है। इसको बोलते हैं मरकरी रिजर्वियर। मरकरी यहीं पर रहेगा, रिजर्वेयर, है ना। रिजर्वियर का मतलब इसकी इसमें रहेगा ना। तो मरकरी यहाँ रिजर्व्ड है, यहाँ पे मरकरी मरकरी ये बाहर से एक्सपोज्ड है, किससे? अब तक तो वैसे ही लग रहा है जैसा कि हमारा Simple Barometer था। सिर्फ इसमें अभी नई बात क्या आई कि नीचे में हमने लेदर बैग लाया, जिससे हम इस लेदर बैग को उठा सकते हैं या नीचे कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं उसको। क्लियर है? इसमें क्या क्या होगा बताइए। दिस मरकरी फिल्ड ट्यूब, ये जो मरकरी फिल्ड ट्यूब है, द मरकरी फिल्ड ट्यूब, इसको डाल दिया गया कि इसमें एक अलग से टब में जो लेदर बैग है जिसमें फिर से क्या रखा हुआ है, मरकरी ही रखा हुआ है। ट्यूब इज केप्ट इन्वर्टेड, इसको हम इन्वर्ट कर दिए, is kept inverted in a vessel. ये वेसल किससे फिट किया हुआ है, लेदर बैग से, fitted with a leather bag. इधर से ग्लास विंडो इसलिए इसको देख सकते हैं कि अंदर क्या है, है ना। Fitted with a leather bag, ये लेदर बैग का कमाल काफ़ी होगा आगे जाके। तो यहाँ पे स्पेशल बात क्या हो गई, लेदर बैग, इसके अलावा तो कोई डिफरेंस नहीं है। अब धीरे धीरे इसमें क्या करेंगे, अब इसमें प्रोटेक्शन डालने की ज़रूरत है। तो उम्मीद है कितना समझ गए आप। इसमें प्रोटेक्शन डालेंगे, ये सब मिटा देते हैं। तो प्रोटेक्शन के लिए हम लोग लेके आएंगे किसको, ब्रास केस लेंगे। ब्रास केस का एक अलग इंपॉर्टेंस है, सस्ता है और बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसकी वजह से हम लोगों ने ब्रास केस का इस्तेमाल किया यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या इस्तेमाल कर लेंगे बच्चों, ब्रास केस। लेकिन यहाँ एक पॉइंटर भी इस्तेमाल करेंगे जिससे इसको उठाएंगे तो ये वाला टच करके बता देगा कि यहाँ पे हमारा कोई पॉइंटर है, इससे ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पे एक इसका क्या बनेगा, एक, अ, शेडो, आई थिंक इमेज बनेगा, है ना। यहाँ पे इसका ये पॉइंटर से अगर ऊपर चला जाएगा तो हमें समझ आ जाएगा। ये पॉइंटर थोड़ा सा और पॉइंटेड है, है ना। ये हमारा एक पॉइंटर है, ये पॉइंटर एक्चुअली एक स्केल लेंगे, यहाँ पे ये ज़ीरो मार्क को शो करेगा। तो लेदर बैग को ऊपर नीचे करके हम लोग यहाँ पे पॉइंटर के साथ यहाँ पे इसको एडजस्ट कर देंगे कि यहीं पे फिक्स रहे इसका लोअर लिमिट। ओके, और इसको एक किस केस में हमने कर दिया, इसको एक ब्रास केस में कर दिया। फिगर काफ़ी ख़राब बनेगा हमारा, आपको फिगर में नहीं जाना है ज़्यादा, ठीक है। कौन सा केस है, ब्रास केस। थोड़ा और बेहतर होगा, मैं बहुत ही ख़राब बना रहा हूँ, बस एक डायग्राम बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं बस। ये कौन सा केस है, ब्रास केस। तो ये जो पूरा का पूरा हमारा सिस्टम है, इसको क्या करने के लिए, प्रोटेक्शन देने के लिए हम लोगों ने क्या लिया, ब्रास केस लिया, और लोअर लिमिट को हम एडजस्ट करके हम इसका ज़ीरो वाला जो है समझेंगे, स्केल जो लेंगे, स्केल यहाँ फिक्स कर देंगे और यहाँ पे ज़ीरो फिक्स हो जाएगा, और पॉइंटर से हम ये समझ जाएंगे कि वहाँ पे आ चुका है उसका लोअर, जो इसका अपर वाला पोर्शन है, किसका, लेदर बैग में जो हमारा मरकरी है, है ना। To give protection, to give protection किसको, पूरे सेटअप को, to the glass arrangement, arrangement it is enclosed in a brass case, it is enclosed in a brass case. तो एक बात समझ आ गई कि हमारा जो Simple Barometer में ये भी एक कमी थी, उस कमी को हमने हटा दिया, उस कमी को हमने ख़त्म कर दिया, और चूंकि फिक्स्ड स्केल चाहिए था उसके लिए हमने पॉइंटर लेके आया। नेक्स्ट, है ना। उसके बाद यहाँ पे हम यहाँ बनाए नहीं, है ना, यहाँ पे कैसे बना दे रहे हैं, बहुत ही ख़राब बना रहे हैं, बस इतना समझ जाइए। एक स्क्रू है, है ना, to adjust the mercury level, to adjust the mercury level, मतलब यहाँ पे लेदर बैग को ऊपर नीचे करके स्क्रू के सहारे से घुमा घुमा के, है ना, स्क्रू घुमाएंगे तो ये लेदर बैग ऊपर चलते रहेगा और ये इसको इस लेवल को हम ऊपर नीचे कर सकते हैं, जिससे हमारा ज़ीरो लेवल क्या हो वहीं पे रहे जहाँ पे है, है ना। समझ जाएंगे आप धीरे धीरे, क्योंकि जो हमारा atmospheric pressure है उसके अकॉर्डिंग ये ऊपर नीचे आएगा, उसकी वजह से यहाँ का जो लेवल है ऊपर नीचे होगा। हमें रखना है ज़ीरो में, क्योंकि स्केल को फिक्स करना है, है ना। अब उसके बाद क्या इस्तेमाल करेंगे, there is a fixed scale, there is a, यहाँ पे हमारा क्या होता है, फिक्स्ड स्केल, ये फिक्स्ड स्केल, ठीक है। There is a fixed scale तो इसकी वजह से हमको क्या करना पड़ता है, फॉर दिस अगर स्केल फिक्स है तो हम मरकरी के लेवल को एडजस्ट करके उसका जीरो के साथ इसको मैच कराएंगे, क्योंकि हाइट हमको कहाँ से लेनी पड़ती है, हाइट इसके हॉरिजॉन्टल लेवल से लेनी पड़ती है, ठीक है। For this we need to adjust, we need to adjust the mercury level. हम लोग बस थ्योरी पढ़ रहे हैं, एक्चुअल में जब देखेंगे आप इसको तो आपको बात समझ आ जाएगी, है ना। इसके लिए for this therefore we need, so है ना, स्क्रू इज प्रोवाइडेड, ये स्क्रू नीचे है, is provided at the bottom, जिसकी सहायता से फिर हम इसको एडजस्ट करते हैं, by which we can adjust, वो तो कर ही दिया, लिख दिया है ना, ठीक है। मरकरी लेवल को हम क्या करते हैं, ज़ीरो में लाने के लिए इसको क्या करते हैं हम लोग, स्क्रू का सहारा लेते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं फिक्स्ड स्केल, ये मेन स्केल है। अब आप यूनिट्स एंड मेजरमेंट पढ़े होंगे तो अगर ज़्यादा एक्यूरेट मेजरमेंट चाहिए, ये जो हमारा अपर वाला पोर्शन है, अपर वाला यहाँ तक लेते हैं हम लोग, ये तो वैक्यूम है, ठीक है। यहाँ से लेकर इसका जो ज़ीरो लेवल है, ज़ीरो आई थिंक यहाँ से लेंगे यहाँ से लेंगे, आप देख लीजिएगा, है ना, जहाँ से भी हो पॉइंटर की सहायता से हम किसी एक को ज़ीरो मान लेंगे, आई थिंक यहीं पे होना चाहिए। तो ये जो हमारा ज़ीरो लेवल है, यहाँ से इसकी हाइट कितनी है, हाइट मेज़र हो जाएगा। लेकिन हाइट को ज़्यादा एक्यूरेट अगर मेज़र करना है तो मेन स्केल तो हमारा मिलीमीटर में शो करेगा, है ना। और अगर और भी छोटा मेजरमेंट चाहिए, जो ऊपर का जो यहाँ पे हाइट है ये, इसके इसको ज़्यादा अच्छे से मेज़र करने के लिए हमको वर्नियर स्केल की सहायता की ज़रूरत है, ठीक है। बात समझ आ रही है आपको? मैं कह रहा हूँ कि जो हाइट है हमारा वो तो मेज़र हो जाएगा फिक्स्ड स्केल से, है ना। अगर और ज़्यादा सही मेज़र करना है, ज़्यादा एक्यूरेट या ज़्यादा प्रिसाइज्ड आप कहें मेज़र करना है, तो हम लोग एक वर्नियर स्केल भी लेंगे, okay. A main scale graduated, a main scale graduated in mm, अब ये मिलीमीटर में ही होना चाहिए आई थिंक, है ना, is attached to the brass tube. थोड़ा सा बनावट में फर्क आ सकता है, लेकिन आप इतना जान लें कि एक मेन स्केल होगा और मेन स्केल के ऊपर एक हम लोग क्या ले लेंगे, ज़्यादा प्रिसाइज मेजर के लिए हम लोग एक वर्नियर स्केल भी ले लेंगे। अब पॉइंटर इज यूज टू, ये पॉइंटर जो है क्या इस्तेमाल करता है, ये ज़ीरो के साथ फिक्स करने के लिए इस्तेमाल करते हैं हम लोग। अब पॉइंटर, बहुत तरह के पॉइंटर होते हैं, है ना, एक तरह का कोई लेंगे, इस्तेमाल करेंगे। Use to maintain the mercury level, mercury level को ज़ीरो में मेंटेन करने के लिए, in the vessel at, in the vessel at zero of main scale. Main scale का ज़ीरो यहाँ पे कोइंसाइड करे, है ना, जिसके लिए हम किसका सहारा ले रहे हैं, पॉइंटर का, at the zero of main scale. ऐसा करने की वजह क्या है, क्योंकि स्केल फिक्स है तो यहाँ पे ये फिक्स होना ज़रूरी है। द लोअर पॉइंट, यहाँ लोअर पॉइंट ये वाला जो, the lower point of pointer, the lower point of pointer is at zero of main scale. ये बात तो मैं कह रहा हूँ, ये अब ज़्यादा क्लियर हो गया कि जो इसका जो लोअर पॉइंट है ये मेन स्केल का ज़ीरो और इसका लोअर पॉइंट क्या होना चाहिए, मैच करना चाहिए। इसी के लिए हम पॉइंटर का इस्तेमाल किए। ओके, अब क्या करेंगे, और थोड़ा सा अगर बढ़िया मेजरमेंट चाहिए तो हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, इसके ऊपर लगा देंगे एक वर्नियर स्केल। तो ये मैं बना नहीं रहा हूँ, लिख दे रहा हूँ। अब वर्नियर स्केल, अब इसके बारे में वर्नियर स्केल है क्या, ये आप यूनिट्स एंड मेजरमेंट हमारा पढ़ेंगे समझ आ जाएगा। अब vernier scale is fitted over the main scale for more accurate से अच्छा है प्रिसाइज लिख देते हैं, मोर प्रिसाइज रीडिंग और मेजरमेंट, है ना। अब टेम्परेचर अगर मेजर करना है, मैं ऐसे ही बता दे रहा हूँ, टेम्परेचर अगर मेजर करना है कि कितने टेम्परेचर में कितना प्रेशर है, तो अंदर में क्या डाल देते हैं हम लोग, थर्मोमीटर भी डाल देते हैं। चाहिए तो आप लिख लें, है ना, ब्रास केस के अंदर हम लोग क्या डाल देते हैं, एक थर्मोमीटर। अब मेजरमेंट कैसे होगा, हमारे पास मेन स्केल का रीडिंग आएगा और वर्नियर स्केल का रीडिंग आएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो हमारा मेजरमेंट आ जाएगा। To measure the atmospheric pressure we set the mercury level in the vessel, we set the, ये वाला जो लेवल है mercury level in the vessel by using, in the vessel by using bottom screw, ये जो बॉटम का स्क्रू है, bottom screw such that mercury level just touches, ये मरकरी का लेवल जस्ट इसको टच कर रहा है, mercury level just touches the bottom point of pointer, the bottom point of pointer, okay. उसके बाद क्या करेंगे, note the main scale reading, note the main scale reading and vernier scale reading. ये मैं बनाया नहीं वर्नियर स्केल को, है ना, दोनों हम इस्तेमाल करेंगे, दोनों मेजर करेंगे, ठीक है। Reading for the top of the mercury column, यहाँ पे टॉप इसके साथ कितना हाइट बना रहा है इसके लिए हम लोग मेन स्केल रीडिंग में लेंगे और वर्नियर स्केल रीडिंग में लेंगे। For the top of mercury column, for the top of mercury column, क्योंकि टॉप से ही तो हमारी हाइट मिलेगी और बॉटम तो हमारा पॉइंटर के साथ फिक्स हो गया है, उसकी बात आपको करनी ही नहीं। अब क्या होगा, द सम ऑफ, जो the sum of main scale reading and vernier scale reading, है ना, गिव्स द या is the height of, height of the mercury column, mercury column in the tube. तो ट्यूब की हाइट, ट्यूब में जो मरकरी कॉलम की हाइट है वो पता चल गई, जो हाइट चाहिए डिजायर्ड हाइट, ये पॉइंटर यहाँ से इसका हॉरिजॉन्टल लेवल से कहाँ तक जितनी हाइट है। उसके बाद आपको atmospheric pressure चाहिए तो इस्तेमाल क्या करेंगे, रो जी एच, रो तो density of mercury, G acceleration due to gravity, और हाइट आपकी यहाँ से मिल जाएगी किससे, एम एस आर और वी एस आर के सम से। तो ये इसकी कहानी थी। और एक सस्पेंशन हुक है कि उसको वर्टिकली खड़ा रखने के लिए सस्पेंशन हुक का इस्तेमाल करते हैं। और भी चीज़ें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप चाहें तो ख़ुद कर सकते हैं, है ना। वर्नियर स्केल के लिए भी स्क्रू इस्तेमाल किया गया होगा कि उसको कैसे एडजस्ट किया गया, ऊपर स्लाइड किया जाए, व्हाट एवर, वो तो आपको V S R, vernier scale और मेन स्केल कैसे रीड करते हैं उसको आप अलग से आपको जानना पड़ेगा। आई थिंक आपको Fortin's Barometer समझ आ गया होगा। नेक्स्ट हम लोग समझेंगे किसको, एनेरॉइड बैरोमीटर, और अगर कुछ होगा तो आगे डिस्कस करेंगे। एनेरॉइड बैरोमीटर है, उसके बाद मैनोमीटर है, उसके बाद बॉयल्स लॉ है। तो उम्मीद करूंगा कि मैं दूसरे लेक्चर में, नेक्स्ट लेक्चर में एनेरॉइड बैरोमीटर और मैनोमीटर को डिस्कस कर दूं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.